Let's improve English.
मैं तुम्हारे मुंह से एक लफ्ज नहीं सुनना चाहता। इसे English में कैसे कह सकते हैं? चाहने को English में वॉन्ट कहते हैं। प्रेजेंट टेंस है, मैं नहीं चाहता। I don't want, I don't want to hear a word from you, I don't want to hear a word from you. अब यहाँ पर मुझे ये बोलने की ज़रूरत नहीं है तुम्हारे मुंह से, फ्रॉम योर माउथ, इतना भी कहेंगे तो काफ़ी है। I don't want to hear, और वॉन्ट टू को हम शॉर्ट में वाना बोल सकते हैं। I don't want hear a word from you. Friends, इसी तरह से मैं कुछ यूजफुल Hindi सेंटेंसेस का English ट्रांसलेशन आपको बताने वाला हूँ। समझाने की कोशिश करूँगा कि इन बातों को English में कैसे कह सकते हैं। मैं पूरे दिल से उसे प्यार करता हूँ, पूरे दिल से। जब आप ऐसी बात कहते हैं ना कि पूरे दिल से मैंने ऐसा किया, पूरे दिल से मैं ऐसा करता हूँ, तो उसके लिए हम कह सकते हैं with all my heart. I love her with all my heart, with all my heart. Let's look at a few more examples in which we'll use with all my heart. मैं दिल से चाहता हूँ कि काश मैं तुम्हारी मदद कर पाता। तो मैं ये दिखा रहा हूँ सामने वाले को कि वाकई में मैं दिल से ऐसा चाहता हूँ। I wish with all my heart that I could help you, that I could help you, कि मैं आपकी हेल्प कर पाता। I wish with all my heart, दिल से मैं चाहता हूँ। मैंने पूरे दिल से गाया, तो इसे कैसे कह सकते हैं? I sang with all my heart. Sang is the second form of the verb sing. I sang with all my heart. With all my heart acts as an adverbial phrase. तुम्हें सिर्फ अपने काम की पड़ी रहती है, तुम्हें तो और किसी से कोई मतलब ही नहीं है। तो ऐसे कंफ्यूजन हो जाता है, पड़ी रहती है तो इसे कैसे कह सकते हैं? कहने का मतलब है उसे बस अपने काम की ही परवाह है। तो हम सिर्फ कह सकते हैं all you care about is your work. All you care about is your work. जो भी तुम्हें परवाह है, जिस भी चीज़ की परवाह है, वो एक ही चीज़ है, एंड दैट्स वर्क। तुम्हें सिर्फ सैलरी की पड़ी रहती है। तो जैसे कि कोई सैलरी के बारे में पूछता है अपनी बार बार अपने बॉस से, तो बॉस कहता है तुम्हें सिर्फ अपनी सैलरी की पड़ी रहती है, काम की नहीं। All you care about is your salary. All you care about is your salary. तो किसी चीज़ की पड़े रहना मतलब उसी के बारे में सोचना, बस उसी की परवाह होना, है ना। To be concerned about only one thing. पता नहीं किस गलती की सज़ा भुगतनी पड़ रही है। इसे आप कैसे कह सकते हैं? भुगतनी पड़ रही है, पता नहीं किस गलती की सज़ा। पता नहीं को कहेंगे I don't know what I am getting punished for. I don't know what I am getting punished for. किस चीज़ के लिए मैं पनिश हो रहा हूँ, I don't know, I don't know that. Friends, मैंने कुछ वीडियोस बनाई थी जिसमें मैंने बताया था I don't know करके हम कैसे सेंटेंसेस को स्टार्ट कर सकते हैं और अपनी बातों को एक्सप्रेस कर सकते हैं। बड़ी यूजफुल वीडियोस है वो, रियली उन वीडियोस को आपको ज़रूर देखना चाहिए। फ्रेंड्स, इसे शॉर्ट में सिर्फ हम इतना भी कह सकते हैं, what did I do to deserve this? What did I do to deserve this? This is a very common way to express this kind of thing.
What did I do? मैंने ऐसा क्या किया कि मैं इसे डिजर्व कर रहा हूँ? ऐसा मैंने क्या किया जो मैं इस चीज़ के काबिल हूँ? What did I do to deserve this? अपने आप को संभालो। तो जब कोई इमोशंस में भरपूर है, एकदम चिल्ला रहा है या रो रहा है या कुछ भी इमोशंस ज़्यादा हो गए हैं, तो हम कहते हैं संभालो अपने आप को, शांत हो जाओ, संभालो। तो हम कह सकते हैं get a hold of yourself, get a hold of yourself. या हम कह सकते हैं pull yourself together, pull yourself together. इन दोनों ही बातों का मतलब हो जाएगा कि अपने आप को संभालो। Control your emotions, pull yourself together, get a hold of yourself. शांत हो जाओ, काम डाउन। अपना पेट भरने के लिए कमाना तो पड़ता ही है। पेट भरने के लिए यानी खाने का जुगाड़ करने के लिए कमाना तो पड़ता ही है। One has to earn money to put food on the table. To put food on the table मतलब खाने का जुगाड़ कर लेना, पेट भरने का इंतजाम कर लेना। इस तरह की बात जब हम हिंदी में कहते हैं तो English में एक ईडियम है जो इस बात के लिए परफेक्टली सूटेबल हो रहा है, put food on the table. और यहाँ पे वन का यूज़ किया गया है जब भी हम कोई ऐसी बात कहें जो जनरली सब पे अप्लाई हो रही है। तो मैं कह रहा हूँ कमाना तो पड़ता ही है, मतलब सबको ही ऐसा है, सबके साथ ही ऐसा है, कमाना तो पड़ता ही है। तो ऐसे में हम वन का यूज़ करते हैं। One has to earn money to put food on the table. हालांकि ये तरीका कुछ ज़्यादा ही फॉर्मल है, इनफॉर्मली सिर्फ हम इतना भी कह सकते हैं you have to earn to put food on the table, यानी सिर्फ यू हम कह सकते हैं generally when we talk about people in general. अब मैंने तुम्हें बहुत मौके दे दिए हैं, अब मैंने तुम्हें बहुत मौके दे दिए हैं। How do you think we are going to translate this sentence into English? कुछ काम हो चुका है, present perfect tense. I have given you plenty of chances now. I have given you, I have given को शॉर्ट में I have given इस तरह से कह सकते हैं। I have given you plenty of chances now. I have given you plenty of chances now. Plenty of की जगह पे a lot of बोल सकते हैं, many chances बोल सकते हैं, several chances बोल सकते हैं, a number of chances भी बोल सकते हैं। तुम कभी मेरा कहा नहीं मानते, तुम कभी मेरा कहा नहीं मानते, हम कैसे कह सकते हैं? You never do what I say, you never do what I say, यानी जो मैं कहता हूँ तुम वो तो कभी करते ही नहीं, कभी मेरा कहना तो मानते ही नहीं। You never do what I say. So friends, that's it for this short video. I hope you have liked this video, and if you want to keep improving your English just like this, make sure to subscribe to this channel if you haven't already. What are you waiting for? This video, actually this channel, this channel is full of useful videos. I've uploaded many videos onto this channel. I request you to go through this channel and you will find a lot of useful content. I want you to watch that. You will surely going to improve your English to a great extent. Thank you very much for watching this video. We'll talk in the next video lesson. Till then, take care and bye.